दोस्तों Digital Marketing Guruji के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम सीखने वाले हैं कि आप अपने लिए अपना एक YouTube channel सही तरीके से कैसे बना सकते हैं और YouTube channel बना के दोस्तों आप YouTube channel के ऊपर वीडियोस अपलोड करके पैसे कैसे कमा सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप भी अपना एक YouTube channel बनाना चाहते हैं और आपके पास जो भी वीडियोस है उनको आप YouTube पे अपलोड करना चाहते हैं तो आपके पास एक चैनल का होना जरूरी है। अगर आपके पास चैनल नहीं होगा तो आप YouTube पे अपने वीडियोस को अपलोड नहीं कर सकते। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप YouTube का जो चैनल है वो सही तरीके से और स्टेप बाय स्टेप आप कैसे बना सकते हैं। देखिए, इस वीडियो को आज मैं चार स्टेप में कंप्लीट करने वाला हूं। पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जीमेल अकाउंट का इस्तेमाल करके अपने लिए एक चैनल को कैसे क्रिएट कर सकते हो। दूसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि चैनल को क्रिएट करने के बाद आप अपने चैनल को किस प्रकार से कस्टमाइज कर सकते हैं, यानी कि प्रोफेशनल लुक कैसे दे सकते हैं ताकि प्रोफेशनल दिखे आपका चैनल। और तीसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube channel की जो सेटिंग्स हैं, जो बेसिक और एडवांस सेटिंग्स हैं, जिनको अगर आप प्रॉपर तरीके से और सही तरीके से करोगे तो डेफिनेटली आपको व्यूज मिलेंगे, उन सेटिंग्स को आप कैसे प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। और अगले लास्ट स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube channel को सेफ एंड सिक्योर करने के लिए अपने चैनल को किस प्रकार से मोबाइल फोन से या वेरीफाई कैसे कर सकते हैं। तो ये दोस्तों कंप्लीट प्रोफेशनल वीडियो होने वाला है, जिसके अंदर आज मैं आपको चार स्टेप में एक प्रॉपर और एक प्रोफेशनल और एक सही तरीके से YouTube channel आप अपने लिए कैसे बना सकते हैं कुछ ही मिनटों में, इस वीडियो में आज मैं आपको गाइड करने वाला हूं। और स्टेप बाय स्टेप आज इस वीडियो में मैं आपको एक प्रोफेशनल चैनल क्रिएट करके भी इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो वीडियो आपके लिए खास और इंपॉर्टेंट होगा, वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। और पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए डालता रहता हूं डेली नॉलेजेबल वीडियोस, जिनको आप देख सकते हैं घर बैठे digital marketing, Facebook marketing, affiliate marketing सीख सकते हैं, अपने नॉलेज और अपने स्किल्स को आप इंप्रूव कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम शुरुआत करते हैं आज के इस खास और इंपॉर्टेंट वीडियो की। देखिए, सबसे पहले अगर आपको YouTube channel बनाना है और उस पर वीडियोस अपलोड करके पैसे कमाने हैं तो आपको पहला स्टेप कौन सा लेना पड़ेगा। आपको दोस्तों जाना है गूगल में और यहां पे देखिए न्यू टैब आपको सर्च करना है। अगर आप मोबाइल फोन में ये प्रोसेस कर रहे हैं तो आपको क्रोम ब्राउजर में जाना है, रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट करना है और उसके बाद मोबाइल फोन में भी आप स्टेप बाय स्टेप चैनल को बना सकते हैं। तो यहां पे देखिए करना क्या है, आपको सबसे पहले जाना है दोस्तों गूगल पे और यहां पे आपको टाइप करना है यूट्यूब और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। यूट्यूब टाइप करोगे, यहां पे देखिए youtube.com का जो Official website आ रहा है। सिंपली दोस्तों आपको Official website के लिंक पे क्लिक करना है। वेबसाइट के लिंक पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे आप यहां पे देख सकते हैं आपके सामने यूट्यूब का जो होम पेज है, जो डैशबोर्ड है, वो आपके सामने खुल गया है। अब यहाँ पे आप अपना चैनल कैसे बना सकते हैं। देखिए, अगर आप फ्रेशर या बिगनर है तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको एक लॉगिन का या साइन इन का ऑप्शन दिखता है। गूगल के सभी प्रोडक्ट को आप मेल आईडी की मदद से लॉगिन या साइन इन कर सकते हैं, इस चीज का ध्यान रखना। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए लोगो का ऑप्शन दिख रहा होगा। सिंपली दोस्तों आपको लोगो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे देखिए अगर आपका ऑलरेडी चैनल बना हुआ है तो your channel पे आप क्लिक कर सकते हैं। अदरवाइज आप नया चैनल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको स्विच अकाउंट पे क्लिक करना है या फिर आपको डायरेक्ट लॉगिन का ऑप्शन भी दिख रहा होगा। तो मेरे पास दोस्तों यहाँ पे कुछ चैनल्स पहले से लॉगिन है, तो मैं क्या कर लूंगा, एक नया चैनल बनाने के लिए स्विच कर लूंगा। तो यहाँ पे देखिए ऐड अकाउंट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप ऐड अकाउंट पे क्लिक करोगे या नया जीमेल अकाउंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे करना क्या है, देखिए आपको एक जीमेल यानी कि एक ईमेल डालने का ऑप्शन आएगा जिसकी मदद से आप यूट्यूब के ऊपर अपना एक अकाउंट यानी कि चैनल बना सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई पुराना ईमेल है तो उसको आप यहाँ पे लॉगिन कर लो, अदरवाइज आप नया ईमेल बना के कर रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। देखिए करना क्या पड़ेगा, क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, फॉर my personal use के लिए क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे पहले तो अपना नाम आपको डालना पड़ेगा। तो जो आपका रियल नेम है वही आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैंने डाला राहुल एंड उसके बाद दोस्तों सरनेम में आप कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्रिएट ए न्यू जीमेल के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो अपना नया जीमेल आप यहाँ पे बना रहे हैं, तो मैं यहाँ पे दोस्तों राहुल मीना कुछ करके मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना है जिसकी मदद से आप अपने चैनल को लॉग इन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने जो है जीमेल बना लिया। अब यहाँ पे मेरे पास कुछ जीमेल आ रही है, इनमें से मैं एक जीमेल चूज कर लूंगा। तो ये जीमेल मैंने चूज किया और उसके बाद दोस्तों मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दूंगा। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे यहाँ पे देखिए अगला ऑप्शन आ रहा है आपके पास welcome to Google और हमारा जो जीमेल अकाउंट है वो बन के रेडी हो गया है। इसी जीमेल अकाउंट की मदद से हम अपना चैनल बनाएंगे। तो देखिए इस जीमेल अकाउंट को एक बार कॉपी करना यहाँ से एंड इसको नेक्स्ट न्यू टैब खोल के वहां पे इसको पेस्ट कर लेना एंड इसको याद रखना क्योंकि अगर आप ये भूल गए तो आप अपना चैनल भी भूल जाना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, दोबारा से यहाँ पे आना है आपको एंड यहाँ पे देखिए अगर नंबर आपके पास है तो पर्सनल नंबर आप यहाँ पे एक बार जरूर टाइप करेगा और यहाँ पे एक रिकवरी एड्रेस भी, ईमेल एड्रेस भी आपको डालना। रिकवरी ईमेल एड्रेस का मतलब है कि अगर आपके YouTube channel में फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम आए, कोई सस्पेंड का प्रॉब्लम आए, कोई एरर आए, तो एक ईमेल आईडी आपको डालना जिससे आप अपने चैनल को रिकवर कर सकते हैं, राइट। उसके बाद देखिए नेक्स्ट वन ऑप्शन आपको दिखेगा डेट ऑफ बर्थ का। जो जो रियल डेट ऑफ बर्थ है आपकी वो आपको यहाँ पे चूज करनी है। मैं अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे रियल नहीं डाल रहा। उसके बाद दोस्तों आपको जेंडर चूज करना है, मेल, और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करोगे मेल आपकी बन गई है और ये आपको I agree के ऊपर क्लिक करना। जैसे दोस्तों आप I agree के ऊपर क्लिक करोगे, हमारा जो मेल आईडी है, जो हमने नया ईमेल अकाउंट बनाया है, उस ईमेल अकाउंट की मदद से हमारा जो यूट्यूब जो है वो यहाँ पे देखिए लॉगिन हो चुका है। और अब इसी अकाउंट की मदद से हम अपना एक नया YouTube channel क्रिएट कर लेंगे। तो देखिए अब आपको करना क्या है, दोबारा से आपको लोगो के ऊपर क्लिक करना है जहां पे आपको लोगो दिखाई दे रहा होगा। एंड यहां पे देखिए अब आपको your channel की जगह क्रिएट योर चैनल का ऑप्शन आ रहा है। तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, क्रिएट योर चैनल के ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहां पे देखिए चैनल क्रिएट करने का नाम आ, आ, ऑप्शन आ चुका है। तो ये सबसे पहला स्टेप है। देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको नाम पूछा जा रहा है तो नाम अपना डाल दीजिए जो भी आपको नाम से चैनल बनाना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं नाम डाल देता हूं राहुल सीरा कुछ करके, ये देखिए मैंने नाम डाल दिया। उसके बाद दोस्तों हैंडल क्रिएट करने का ऑप्शन आ रहा है। तो आजकल यूट्यूब हैंडल्स साथ में ही क्रिएट होता है, तो मैं देखिए यहाँ पे यूट्यूब हैंडल्स भी ले लेता हूं और मुझे यूट्यूब हैंडल्स मिल रहा है, ये सबसे अच्छी बात है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूंगा, और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूंगा, क्रिएट चैनल के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप क्रिएट चैनल के ऊपर क्लिक करोगे, हमारा जो YouTube channel है वो बनके रेडी हो जाएगा, यानी कि यूट्यूब में एक नया चैनल हमारा लिस्ट हो जाएगा। एंड आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन दोस्तों, ये देखिए हमारा जो चैनल है वो बनके रेडी हो चुका है। यहां से आपकी जर्नी स्टार्ट होती है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो देखिए इस वीडियो में आज मैं आपको काफी कुछ गाइड करने वाला हूं एंड आपको कुछ टिप्स भी दूंगा जिससे आप अपने चैनल को स्टेप बाय स्टेप ऑप्टिमाइज कर सकते हो, रेगुलर रन कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखना, आपको काफी कुछ सीखने को मिलने वाला है और प्रोफेशनल चैनल कैसे बनता है वो इस वीडियो में गाइड करने वाला हूं। देखिए यहां तक अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो आप मुझे कमेंट में स्टेप वन टाइप करना, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि कौन बंदा यहां तक वीडियो देख रहा है, और साथ में अपना नाम भी टाइप करना, जिससे मुझे ये पता चलेगा कि किस बंदे ने मेरा वीडियो यहां तक देखा है। यहां तक अगर आपने देखा है, लाइक शेयर करना उन दोस्तों के साथ जो घर बैठे यूट्यूब की मदद से पैसे कमाना चाहते हैं। अब देखिए आपका चैनल बन चुका है और पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं हमारे दूसरे स्टेप की तरफ, और दूसरा स्टेप कौन सा रहेगा दोस्तों, चैनल को प्रोफेशनल लुक देना, यानी कि चैनल का कस्टमाइजेशन करना। तो वो आप कैसे कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे डायरेक्ट कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन आपको देखेगा। तो अगर आप चाहें तो डायरेक्ट यहाँ पे कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक कर सकते हो, और जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आप डायरेक्ट चैनल कस्टमाइजेशन पेज पे विजिट कर लोगे, और ये पेज रहेगा दोस्तों आपका यूट्यूब स्टूडियो का कस्टमाइजेशन पेज। मैं इसको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूं और ये देखिए हमारा डायरेक्ट कस्टमाइजेशन का पेज पे हम लोग विजिट कर चुके हैं। तो ये एक तरीका है चैनल कस्टमाइजेशन पेज पे विजिट करने का। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, इस पे, जो ये चैनल है इसको थोड़ा सा कस्टमाइज कर लूंगा। तो देखिए कस्टमाइजेशन कैसे करते हैं, ये देखिए कस्टमाइजेशन का पेज आपको दिख रहा है। देखिए कस्टमाइजेशन करने के लिए आपको चैनल में तीन स्टेप देखेंगे। पहला है लेआउट का, दूसरा है ब्रांडिंग का और तीसरा बेसिक इंफॉर्मेशन। लेआउट में हम कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी जैसा यूट्यूब ने बना रखा लेआउट वैसा ही हम रहने देंगे, हमें कोई चेंजेस नहीं करना। उसके बाद दोस्तों ब्रांडिंग और बेसिक इंफॉर्मेशन में हम थोड़ी बहुत चेंजेस करेंगे। तो देखिए ब्रांडिंग में आपको करना क्या है, सबसे पहले तो लोगो अपलोड करना है। अब देखिए लोगो आपको बना के रखना पड़ेगा भैया, मेरे पास भी इसका लोगो नहीं है। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे कोई फोटो, मेरी जो फोटो है वो मैं यहाँ पे अपलोड करके अभी तो आपको दिखा दूंगा, ठीक है। वैसे अगर आप अपने नाम से अपने नाम से चैनल बना रहे हैं तो उसमें आप अपनी फोटो अपलोड कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो ये देखिए मेरी एक फोटो है, मैं क्या करता हूं इसको यहाँ पे डन बटन पे क्लिक करके सेव कर देता हूं। तो देखिए सेव हो गया। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे एक बैनर इमेज भी आपको लगानी पड़ेगी जो आपके वीडियो के, जो आपके चैनल के पीछे दिखता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे बैनर इमेज भी लेनी पड़ेगी आपको, और अगर नहीं है बैनर इमेज तो भैया फिर आप जाके बैनर इमेज पहले बनाओ। कहां बनती है वो आप पूछोगे तो आपको कैनवा में जाके बनानी पड़ेगी।
और कैनवा में इजीली आपका बैनर बन सकता है, ठीक है। तो देखिए अभी तो मैं यहाँ पे कोई एक इमेज लगा के बैनर आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इस प्रकार से बैनर इमेज आपका लगेगा। मैं डन बटन पे क्लिक कर देता हूँ और ये देखिए मेरा बैनर भी लग चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, वाटरमार्क का ऑप्शन देखिएगा। तो वाटरमार्क में भी चाहे तो आप अपना खुद का फोटो लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे वाटरमार्क में भी मैं अपना एक फोटो लगा देता हूँ, जिससे मैं अपने <coughs> वीडियो के अंदर ऑटोमेटिकली ऐड हो जाऊंगा, ठीक है। तो देखिए वाटरमार्क भी लग चुका है। उसके बाद दोस्तों पहला जो स्टेप है ब्रांडिंग का, वो कस्टमाइजेशन का पूरा हो गया। दूसरा स्टेप है यहाँ पे बेसिक इंफॉर्मेशन। तो देखिए बेसिक इंफॉर्मेशन पहले तो आपको चैनल का नाम दिख रहा होगा, तो नाम हमारा ऑलरेडी डला हुआ है, हैंडल हमारा ऑलरेडी आ चुका है। एंड उसके बाद देखिए डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन में आपको ये डालना है कि इस वीडियो में, इस चैनल में आप क्या अपलोड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए डाल सकते हैं in this channel I will upload videos about digital marketing, money making tips videos, affiliate marketing videos, ठीक है, blogging videos and all tie up videos. इस प्रकार से दोस्तों आपको करना क्या है, यहां पे थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन आपको देना है, जिससे कोई भी अगर पर्सन आएगा तो वो आपके डिस्क्रिप्शन को पढ़ के समझ जाएगा कि इस चैनल में ये किस प्रकार के वीडियोस को अपलोड करते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखिए लिंक्स का ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे अगर आपके पास Facebook Page है तो आप अपने Facebook Page का लिंक लगा दीजिए, नहीं है तो पहले बनाना पड़ेगा एंड उसके बाद आप अपना लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे देखिए लिंक, यहाँ पे आपको अगला ऑप्शन दिखेगा ईमेल आईडी का। तो अगर आप कोलैबोरेशन के लिए मेल चाहते हैं या फिर आप किसी भी प्रकार के प्रमोशन से रिलेटेड मेल चाहते हैं तो यहाँ पे अपना मेल आईडी लगा दीजिए, जिसपे आपको लोग मेल कर सकें या फिर आपको कॉन्टैक्ट कर सकें, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों कस्टमाइजेशन का काम पूरा हो गया। एंड जैसे दोस्तों आपका कस्टमाइजेशन कंप्लीट होता है, देखिए पब्लिश बटन पे क्लिक करना है। जैसे पब्लिश बटन पे क्लिक करोगे देखिए आपका चैनल ऑटोमेटिकली अपडेट होगा और जैसे देखिए अपडेट होगा हमारा जो चैनल कस्टमाइजेशन है वो हमें ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट होते हुए दिख जाएगा। तो हम एक या दो सेकंड का वेट करेंगे और जैसे हमारा चैनल अपडेट होगा देखिए यहाँ पे हमारी लोगो अपडेट हो चुका है और हमारा बैनर भी अपडेट हो चुका होगा। तो इस प्रकार से देखिए आप अपने चैनल को पूरी तरह से इजीली कस्टमाइज कर सकते हैं और एक प्रोफेशनल लुक आप अपने चैनल को दे सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप अपने चैनल का प्रोफेशनल लुक देते हैं।
तो I think आपको दोनों स्टेप समझ में आ गए होंगे। अगर दूसरा स्टेप भी आपको क्लियर है, समझ में आ गया, तो कमेंट में क्लियर सेकंड स्टेप और नाम आपको टाइप करना है एंड आपको कुछ सवाल करना है, कुछ पूछना है तो आप कमेंट में सवाल भी कर सकते हैं। अगर यहां तक वीडियो आपने देखा तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए, क्योंकि अगर आप सपोर्ट करोगे तो इसी प्रकार के और अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके लिए लगातार डालता रहूंगा। देखिए अगला वीडियो आने वाला है कि आप अपने चैनल के ऊपर प्रॉपर तरीके से अपना वीडियो कैसे अपलोड कर सकते हो according to SEO rules and regulations. तो उस वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि अगला वीडियो आपको मिलेगा तो आप प्रॉपर तरीके से वीडियो कैसे अपलोड कर सकते हैं ताकि आपको व्यूज मिले according to SEO rules and regulation. मैं आपको अगला ही वीडियो डाल के दिखाने वाला हूं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जाना ताकि अगला वीडियो आपको मिले और उस वीडियो को देख के आप ये भी सीख सके कि वीडियोस कैसे अपलोड होते हैं चैनल पे, ठीक है। तो देखिए दूसरा स्टेप हमारा क्लियर हो चुका है। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे स्टेप की तरफ और तीसरा स्टेप है दोस्तों हमारा चैनल की सेटिंग्स का। देखिए अगर आप चैनल बना चुके हैं और चैनल के अंदर सेटिंग्स नहीं कर रहे तो फिर आपका चैनल इधर उधर कहां भाग रहा है वो आपको पता भी नहीं होगा, यूट्यूब को भी पता नहीं होगा और आप कंफ्यूज रहेंगे हमेशा। तो चैनल की सेटिंग्स का होना जरूरी है। अगर आप सेटिंग्स प्रॉपर तरीके से और सही तरीके से कर रहे हैं तो फिर आपका चैनल भी सही तरीके से रेगुलर चलता रहता है। आप चैनल में देखिए कोई ऐसी सेटिंग नहीं आती जिससे आपका चैनल एक दिन में हिट हो जाए या सुपर हिट हो जाए। चैनल में जो भी बेसिक सेटिंग्स होती है वो सबके लिए सेम होती है। तो जिस प्रकार से सबका सेम चैनल चलता रहेगा वैसे ही आपका चलता रहेगा, लेकिन सेटिंग्स को करना जरूरी है ताकि YouTube जो आपसे सवाल करता है उन सवालों की मदद से YouTube आपके चैनल की कैटेगरी, आपके चैनल का कीवर्ड्स वगैरह डिसाइड कर सकें। यहां पे देखिए आपको करना क्या पड़ेगा, दोबारा से आपको जाना है दोस्तों क्रिएटर स्टूडियो पे। तो यहां पे देखिए दोस्तों मैं यूट्यूब स्टूडियो के ऊपर क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। ये देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा है लास्ट में, तो आपको सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए बहुत बेसिक सेटिंग्स होती है। सबसे पहले जनरल में आपको पूछा जा रहा है करेंसी, तो अगर आपके पास इनकम आ रही है, मोनेटाइज हो चुका है, तो उसके बाद करेंसी का ऑप्शन का मतलब है कि आप अपनी इनकम को किस करेंसी में देखना चाहते हैं। तो आप यूएसडी चूज कर सकते हो या फिर अपनी जो भी कंट्री की लैंग्वेज है, सॉरी करेंसी है, उसको भी अभी आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। दूसरा है यहाँ पे चैनल का, तो चैनल में देखिए सबसे पहले तो आपको कंट्री चूज करनी है। तो मैं यार मेरी कंट्री है दोस्तों यहाँ पे इंडिया, तो मैं क्या करूंगा देखिए यहाँ पे इंडिया कंट्री ऑपरेट कर रहा हूं तो इंडिया चूज कर लूंगा। चैनल कीवर्ड्स आप डाल सकते हैं, तो देखिए चैनल के कीवर्ड्स यहाँ पे मैं Digital marketing डाल देता हूँ, ठीक है, मेक मनी ऑनलाइन डाल देता हूँ, ठीक है, how to earn money डाल देता हूँ। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने चैनल के कीवर्ड्स डाल सकते हो। उसके बाद दोस्तों एडवांस सेटिंग्स देखेगी, जिसमें सबसे पहले ऑडियंस का ऑप्शन दिखेगा। तो अगर आप किड्स के लिए वीडियोस बना रहे तो यस, और नहीं बना रहे तो नो चूज करना है।
नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए और कोई सेटिंग्स आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं आपको क्या करता हूँ, फीचर्स और एलिजिबिलिटी में मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और ये देखिए पहला जो ऑप्शन है वो तो हमारा चालू हो गया। अब ये दो ऑप्शन बाकी और है, इन दो ऑप्शंस को भी हम लोग देखेंगे और इनमें से एक जो ऑप्शन है वो है दोस्तों हमारा चैनल वेरिफिकेशन का। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों चैनल वेरिफिकेशन ऑप्शन आपको दिख रहा है। अब चैनल वेरिफिकेशन कैसे होता है फोन नंबर से, वो भी मैं आपको इस वीडियो के एंड में दिखाने वाला हूं, वो भी मैं आपको इस, अ, वो भी मैं आपको फोर्थ स्टेप में बताने वाला हूं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए चैनल वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो फीचर्स वाला अभी आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद दोस्तों अपलोड डिफॉल्ट है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे टाइटल में आपको कुछ नहीं डाला है क्योंकि जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो हर वीडियो का अलग टाइटल होता है। उसी प्रकार से डिस्क्रिप्शन हर वीडियो का अलग होता है, तो आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को भी सेम रहने दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे विजिबिलिटी ऑप्शन देखिएगा तो इसमें प्राइवेट रखिए एंड उसके बाद देखिए टैग्स भी आपको हर वीडियो के अलग लगाने पड़ेंगे। तो ये सारी चीजें आप एम्पटी छोड़ दीजिए। जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे हर वीडियो के अकॉर्डिंग टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग्स वगैरह आपको प्रॉपर तरीके से लगाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों features and advance settings option देखिएगा, जिसमें आपको लाइसेंस ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे देखिए स्टैंडर्ड लाइसेंस ऑप्शन रखना है, क्रिएटिव कॉमन्स मत करना। उसके बाद दोस्तों कैटेगरी ऑप्शन दिख रहा है, जिस भी प्रकार की आपकी चैनल कैटेगरी है वो आपको चूज करना है, जैसे how to style है, गेमिंग है, कैसा है वो आप बना सकते हैं। उसके बाद देखिए वीडियो लैंग्वेज, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट वैसे नहीं है, अदरवाइज आप डालना चाहते हैं तो हिंदी लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं या इंग्लिश लैंग्वेज में वीडियोस बना रहे हैं तो आप यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज को चूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे देखिए हिंदी लैंग्वेज चूज कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला और कोई ऑप्शन आपको नहीं देखना है, आप इसको छोड़ सकते हैं। परमिशन ऑप्शन दिख रहा है जिसमें भी आपको कोई ऑप्शन नहीं देखना है, कम्युनिटी में भी आपको कोई ऑप्शन नहीं देखना है, एग्रीमेंट ऑप्शन में भी आपको नहीं देखना है एंड सेव बटन पे क्लिक करना है। जैसे सेव बटन पे क्लिक करोगे आपका तीसरा स्टेप कंप्लीट हो चुका है। एंड तीसरे स्टेप में हमने ये सीख लिया कि आपकी जो चैनल की बेसिक और एडवांस सेटिंग्स है वो आप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप इस प्रकार से अपने चैनल को बनाएंगे तो डेफिनेटली आपका चैनल प्रोफेशनल और प्रॉपर तरीके से चैनल आप बना रहे हैं। इस चैनल पे अगर आप वीडियो अपलोड करेंगे तो आप फ्यूचर में कभी भी किसी प्रॉब्लम का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा, राइट। तो देखिए तीन स्टेप हमारे पूरे हो चुके हैं। अगर आपने तीन स्टेप देख लिए तो कमेंट में आप टाइप करना थ्री स्टेप कंप्लीट, नाम अपना साइट में टाइप करना एंड अच्छा लग रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। कोई डाउट रह गया तो वो भी कमेंट करना ताकि आपके सवालों के जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा। अब आपको चलता हूं मैं लेके अगले स्टेप पे और ये है आपका स्टेप नंबर चार और ये है दोस्तों आपका फाइनल स्टेप चैनल वेरिफिकेशन। देखिए इसमें करना क्या होता है, आपको सिंपली जाना है सेटिंग्स पे और सेटिंग्स में जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको चैनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है, फीचर्स एंड एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए आपको सेकंड ऑप्शन दिख रहा होगा जिसमें आपको फोन का वेरिफिकेशन करना पड़ता है, यानी कि एक नंबर लगाना पड़ेगा।
जिसकी मदद से आप अपने चैनल को वेरीफाई कर सकते हैं। अब देखिए मेरे पास कोई ऐसा नंबर बाकी नहीं रह गया, तो मैंने सारे जो नंबर्स है वैसे उनको यूज़ कर लिया है, फिर भी मैं एक नंबर देखने की कोशिश करता हूँ और उससे मैं वेरिफिकेशन आपको करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे नंबर डालता हूँ और इससे मैं वेरिफिकेशन करने की कोशिश करता हूँ। हो गया तो अच्छी बात है। तो मैं यहाँ पे देखिए गेट कोड के ऊपर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे देखिए मेरे पास कोड आया होगा, तो ये कोड मैं डाल देता हूँ, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मेरे पास आ चुका है एंड मैं सबमिट बटन पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए फ़ोन नंबर वेरीफाइड। इतनी आसानी से आप अपने फ़ोन नंबर को वेरीफाइड कर सकते हो। और जैसे आपका फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन होगा, आप यहाँ पे एक बार वापस आएंगे तो देखिए आपका फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन हो चुका है और आपका दूसरा और यहाँ पे दूसरा एंड आपका फाइनल स्टेप नंबर चार ये भी कंप्लीट हो चुका है। और इसी के साथ दोस्तों आपका एक प्रोफेशनल और एक प्रॉपर चैनल भी बन के रेडी हो चुका है। स्टेप बाय स्टेप आपने सही तरीके से अपने चैनल को कंप्लीट सेटअप कर लिया है। अब ये चैनल आपका रेडी है वीडियोस को अपलोड करने के लिए, अपना ज्ञान लोगों को देने के लिए और घर बैठे यूट्यूब के ऊपर वीडियोस अपलोड करके पैसे कमाने के लिए। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा एंड आपने अपना एक प्रॉपर YouTube channel भी बना लिया होगा। अगर आपने सीख लिया, बना लिया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना। अगला वीडियो आने वाला है कि आप अपने चैनल के ऊपर वीडियो कैसे प्रॉपर तरीके से अपलोड कर सकते हैं with SEO rules and regulation. और उसके बाद अगला वीडियो आएगा हमारा कि आप अपने YouTube channel के वीडियोस को कैसे गूगल एड्स की मदद से, अगर आपको व्यूज नहीं आ रहे तो गूगल एड्स की मदद से कैसे वीडियोस को प्रमोट कर सकते हैं जिससे आपको व्यूज मिले, आपका चैनल मोनेटाइज हो और आप पैसे कमा सकें। तो आने वाले दो वीडियो खास और इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके लिए। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो आप इन दोनों वीडियोस को जरूर देखना एंड इन दोनों वीडियोस को देखने के लिए आप सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन बटन प्रेस करना ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके और आप उनको देख के घर बैठे सारी चीजें सीख सकें। तो ये था दोस्तों आज का कंप्लीट वीडियो। I hope समझ में आ गया होगा, अच्छा भी लगा होगा एंड आपने चैनल भी बना लिया होगा। देखिए दोस्तों वीडियो के एंड में मैं आपको बताना चाहूंगा, मेरा नाम राहुल है, मैं एक डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हूं। मेरा खुद का डिजिटल मार्केटिंग कंपनी है, एजेंसी है। अगर आप भी दोस्तों घर बैठे डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, अपने भविष्य को, करियर को बनाना चाहते हैं डिजिटल मार्केटिंग में, तो आप हमारे नंबर पे कॉल करिए। नंबर पे कॉल करके आप हमारा डिजिटल मार्केटिंग का जो लाइव ट्रेनिंग कोर्स है दो महीने का, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। एज ए स्टूडेंट आप, as a wife, as a job person अगर आप ज्वाइन करेंगे तो नेक्स्ट थ्री मंथ्स हम आपको पूरा एक डिजिटल मार्केटिंग सर्टिफाइड एक्सपर्ट बना देंगे, जिसको करने के बाद आप घर बैठे कमा सकते हैं, आप ऑफलाइन कमा सकते हैं, आप जॉब कर सकते हैं, आप ऑनलाइन खुद का बिजनेस स्टार्ट करके भी अपना करियर और भविष्य बना सकते हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए नंबर पे कॉल करिए और आप हमारी टीम से बात करके अभी Digital marketing का कोर्स ज्वाइन करिए, अपने भविष्य की शुरुआत करिए। इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई सवाल करना है तो वो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करना एंड पूरा वीडियो देखा है तो कमेंट्स बॉक्स में फुल वीडियो एंड साथ में अपना नाम जरूर टाइप करना, जिससे मुझे ये पता चले कि कौन बंदा मेरा वीडियो पूरा देख रहा है। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद।